सब्सक्राइब कीजिए bihari khana चैनल को और घंटी के बटन को दबाइए मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
सभी को नमस्कार, मेरा नाम Prabha Jha है। मेरा एक YouTube पर अपना चैनल है जिसका नाम Prabha Lazeez Kitchen है। मुझे bihari khana के तरफ से एक इनविटेशन था जो मैं आप सबके लिए एक अच्छी सी रेसिपी लेके आऊं। आज मैं आपके लिए एक अच्छी सी रेसिपी लेके आई हूँ। आप सभी से आग्रह है कि मेरा चैनल Prabha Lazeez Kitchen को सब्सक्राइब, वीडियोस को लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए हम बनाने चलते हैं।
आज मैं आपको बना के दिखाऊंगी मिथिला की veg thali, जिसमें हमने चावल बनाए हैं, आलू गोभी मटर की सब्जी, अरहर की दाल, बैगन अदौड़ी और यहाँ कदीमा और मूली की भुजिया, यहाँ पे अचार, धनिया पत्ता पुदीना की चटनी, ओल का चोखा, यहाँ पे सलाद और ये सब तरुआ जिसमें पापड़, चिप्स, ये तिलकोर, जमाइन का पत्ता, गोभी का तरुआ, बैगन का तरुआ और ये पुदीना का तरुआ और यहाँ दही चीनी, ये यहाँ पे पान और ये एक गिलास पानी। तो चलिए हम बनाने चलते हैं।
सबसे पहले हम दाल की तैयारी करते हैं, जिसके लिए एक कटोरी हम अरहर का दाल ले लिए हैं, जिसे बहुत जगह तुअर की दाल भी बोलते हैं। इस दाल को हम हल्का रोस्ट किए हुए हैं। इससे दो फायदे हैं, एक तो आपको दाल बहुत ही अच्छा खुशबू देगा बनने के बाद, और दूसरा इसमें कीड़ा नहीं लगेगा। हमारे मिथिलांचल में दाल को इसी तरह बनाया जाता है। तो चलिए इसको हम धो लेते हैं। एक कटोरी दाल और इसमें हम पानी डाल के अच्छे से इसको धो लेंगे। हम कुकर चढ़ा लिए, गैस ऑन कर दिए और इसमें हम एक चम्मच तेल डालेंगे। एक चम्मच तेल डाल दिए। इसको हम डायरेक्ट छोंक लगाएंगे, जिससे बहुत ही अच्छी खुशबू इसमें से आएगी। एक चम्मच जीरा, एक चम्मच जीरा डाल दिए, एक तेजपत्ता और एक सूखी लाल मिर्च और थोड़ा सा हींग। ये देखिए, थोड़ा सा हींग। इस तरह डायरेक्ट छोंक लगा के दाल बनाने से दाल को खुशबू बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा आपको। ये देखिए जीरा हमारा हो चुका है। अब हम इसमें दाल जो धो के रखे हुए थे वो हम ऐड करेंगे।
तो देखिए दाल हम डाल दिए और थोड़ा सा इसको हम चला लेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे, क्योंकि दाल तो हमारा हल्का हल्का भुना हुआ है, इसलिए हम इसमें देखिए इसी कटोरी से हम 3 कटोरी पानी ऐड करेंगे, 2 और ये 3, 3 कटोरी पानी डाल दिए। अब इसमें हम 1 टमाटर काट के इसमें ऐड कर देंगे, 1 चम्मच नमक और 1 चम्मच हल्दी को डाल के देखिए चला दिए। अब इसको हम सेट कर देते हैं, इसको हम बंद कर देंगे। 3 सीटी आने तक इसको हम होने देते हैं। तो चलिए हम दाल को चेक करते हैं। ये देखिए 3 सीटी लग चुका है। वाह, देखिए कितना अच्छा बना है। अब इसको ना छौंकने का जरूरत है ना को डायरेक्ट इसको हम छौंक दिए हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो चलिए हम आलू गोभी मटर बनाने के लिए यहाँ हम गोभी ले लिए हैं, 4 से 5 आलू इसे काट के रख लिए हैं। ये फ्रोजन मटर है 1 कटोरी, 1 बड़ा टमाटर, ये प्याज है जिसे हम बॉयल करके रख लिए थे, 1 बड़ा प्याज है, 2 चम्मच अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, 1 चम्मच यहाँ पर गरम मसाला और हींग, और मसाला में हल्दी, मिर्चा, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा और यहाँ नमक, तेजपत्ता और ये तेल। तो चलिए हम गोभी को फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम 2 चम्मच तेल डाल देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें गोभी को ऐड करेंगे। गोभी ऐड करने से पहले हम इसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे, जिससे कि ये छींटा ना पड़े। इस तरह करके हम डाल देंगे और इसको हम फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करने से सब्जी की जो स्वाद है वो बहुत ही अच्छा आता है। ऐसे रस में जाने के बाद गोभी आपको हल्का हल्का फीका लगेगा। नमक डाल दीजिएगा तो ये फीका नहीं लगेगा। और अभी का गोभी सीजन का गोभी नहीं है, इसलिए इसको हल्का पकने में टाइम लगता है, इसलिए इसको हम थोड़ा सा ढक देते हैं। तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया। अब हमारा गोभी हो चुका है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में हम 1 चम्मच तेल डालेंगे और तेल डाल के तेल गरम हो गया। अब इसमें हम आलू ऐड कर देंगे।
आलू ऐड करके इसको हम हल्का सा, ज़्यादा नहीं भूनना, हल्का ही। और इसमें हम नमक और थोड़ा सा हल्दी थोड़ा चला लिए हैं। अब इसमें हम ये मटर डाल देते हैं। इसको हल्का सा इस तरह करके भून लेते हैं, बस थोड़ी देर के लिए, 2 मिनट के लिए बस। ये देखिए ये हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। 2 चम्मच तेल डाल देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम छोटी चम्मच से 1 चम्मच जीरा डाल देंगे, 1 तेजपत्ता डालेंगे और थोड़ा सा हींग डाल देंगे। देखिए जीरा हमारा हो चुका है। अब हम इसमें 1 चम्मच हल्दी ऐड कर देंगे। हल्दी डालने के बाद इसमें हम एक प्याज जो रखे थे बॉईल करके वो डाल देंगे। प्याज हम थोड़ा सा मिला लिए हैं और इसमें हम ये अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट जो है 2 चम्मच वो हम डाल दिए। डालने के बाद इसको हल्का सा भुनेंगे। उसके बाद हम मसाला ऐड करेंगे। देखिए हल्का सा हमारा ये भुन चुका है। अब हम इसमें टमाटर जो रखे थे उसको ऐड कर देंगे और इसको हल्का सा चलाते हैं। चलाने के बाद इसमें हम अब इसी जगह पे हम सूखा मसाला भी ऐड कर देते हैं, जिसमें 1 चम्मच धनिया, 1 चम्मच लाल मिर्ची और 1 चम्मच जीरा पाउडर और 1 चम्मच नमक, सभी को हम ऐड कर दिए और इसको हम चलाएंगे। चलाने के बाद इसको हम पूरा अच्छे से चलाएंगे। उसके 2 मिनट के लिए इसको ढक देते हैं, जिससे कि ये अच्छे से भून जाए, टमाटर भी गल जाए और ये तेल छोड़ दे। अब इसको हम देख लेते हैं, अच्छे से भून चुका है ये। अब हम इसमें सब्जी जो भून के रखे हुए थे वो हम ऐड करेंगे। ये देखिए इस तरह हम हरी सब्जी को इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम चलाएंगे। और देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है। अब हम इसमें इस कटोरी से 2 कटोरी ही पानी ऐड करेंगे। एक और कटोरी, 2 कटोरी पानी डाल दिए हम, क्योंकि इसमें हमको ज़्यादा पानी का जरूरत नहीं है। सब्जी हमारा सब कुछ भुन चुका है तो ये जल्दी ही पक जाएगा। ये देखिए ये हो गया। अब हम इसमें 1 चम्मच ये घर की गरम मसाला पिसी हुई है, इसको हम ऐड करते हैं।
अब इसको हम चला देंगे और 5 मिनट के लिए ढक देंगे। इसको चेक कर लेते हैं सब्जी हमारा हुआ कि नहीं। ये देखिए सब्जी बिल्कुल तैयार है। कितना गाढ़ा है रस, देखिए कितना अच्छा, कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है और इसका खुशबू भी बहुत अच्छा आ रहा है। अब इसमें हम धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। अब गैस को बंद कर देते हैं और हम चलते हैं कदीमा के भुजिया बनाने। 250 ग्राम हम ये कदीमा ले लिए हैं, जिसे बहुत जगह कोहड़ा बोलते हैं, बहुत जगह सीताफल बोलते हैं। इसको इस तरह हम काट लिए, लंबे लंबे आकार में इसको काट लिए हैं। ये आधा मूली जिसे हम बारीक काट लिए हैं, थोड़ा सा हींग, एक तेजपत्ता, एक सूखी लाल मिर्च, 1/4 जीरा और 1/4 मेथी दाना। कदीमा के भुजिया बनाने के लिए हम पैन चढ़ा दिए हैं। पैन हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें 2 चम्मच तेल डाल देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम तेजपत्ता और ये जो सारा रखे हैं, एक सूखी लाल मिर्च, मेथी और जीरा, सबको हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें हींग ऐड करेंगे। कदीमा के भुजिया में हींग का स्वाद जो है बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए ये हो चुका है। अब हम इसमें कदीमा और मूली ये साथ में ही ऐड कर देंगे। डाल दिए इसको और इसको एक छोटी चम्मच नमक, आप अपने स्वाद के अनुसार भी दे सकते हैं, और 1/4 हल्दी, इसको डाल के इसको मिलाएंगे। और मिलाने के बाद 2 से 3 मिनट के लिए इसको हम ढक देंगे और बीच में इसको चेक करेंगे। तो देखिए कदीमा को हम चेक कर लेते हैं और इस जगह पे हम इतना छोटा सा गुड़ डालेंगे। आपको गुड़ पसंद हो तो डालिए, चीनी पसंद हो तो डालिए, यदि दोनों ना पसंद हो तो ना डालें। हम लोग गुड़ डाल के खाते हैं, इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे जिससे कि हमारा गुड़ जो है वो पिघल जाए। तो देखिए गुड़ भी पिघल गया, कदीमा भी गल गया। देखिए कितना अच्छा गल के तैयार हुआ है। अब ये हमारा तैयार हो चुका है। गैस को हम बंद कर देते हैं और इसमें भी हम थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करेंगे। कदीमा हमारा तैयार हो चुका है। तो अब चलिए हम ओल के चोखा का तैयारी कर लेते हैं। चोखा बनाने के लिए हम ओल एक टुकड़ा, इतना छोटा सा टुकड़ा ले लिए थे। आप 250 ग्राम या आधा किलो, जिस तरह जितना आदमी हो आप उस तरह बना सकते हैं। हम छोटा सा टुकड़ा लिए हैं और इसको हम इस तरह पीसेस में काट लिए हैं और इसको 2 सीटी लगा लिए हैं। ये मद्रासी ओल है, इसलिए ज्यादा इसको बॉईल होने में टाइम नहीं लगता है। इस तरह बॉईल करके और हम इसमें इस मैशर से हल्का हल्का मैश कर देंगे। देखिए इसको हम मैश कर लिए हैं। आपको जिस तरह सुविधा हो मैशर से या हाथ से इसको मैश कर लीजिए। और इसमें हम स्वाद अनुसार हाफ चम्मच नमक डाल देंगे, 2 हरी मिर्ची और ये धनिया के पत्ता, आधा छोटा चम्मच मस्टर्ड ऑयल। ये सरसों के तेल में बहुत ही अच्छा ओल का चोखा का स्वाद लगता है। और इसमें हम ये आधा नींबू जिसका बीज निकाल दिए हैं इसमें हम डालेंगे। हमारे तरफ में इसमें रैंची का भी इस्तेमाल किया जाता है, काला सरसों जिसे रैंची, एक पीला सरसों होता है, एक काला सरसों, जिसे हमारे तरफ में उसको रैंची बोलते हैं, वो भी इसमें डाल के चोखा बनता है। लेकिन इस तरह का चोखा एक बार आप ट्राई कीजिए, बहुत जल्दी भी बनता है और बहुत स्वादिष्ट भी बनता है। अब इसको हम चम्मच से इस तरह करके मिला लेंगे। तो देखिए ये हो चुका है, बन चुका है। अब चलिए हम बैगन की सब्जी बना लेते हैं। बैगन अदौरी बनाने के लिए हम 250 ग्राम बैगन ले लिए, इसको काट के रख लिए हैं। 100 ग्राम ये उड़द का बड़ी है और 2 टमाटर। रोस्ट करने के लिए यहाँ पे हम 1 चम्मच साबुत धनिया, 1 चम्मच जीरा, 1 लाल मिर्च, अदरक का टुकड़ा, 1/4 गोल मिर्च, 1 बड़ी इलायची, 1 छोटी इलायची और थोड़ा सा दालचीनी। इसको हम सभी को रोस्ट करके इसको पीसेंगे। और यहाँ पे सूखा मसाला में 1 चम्मच धनिया, 1/4 चम्मच यहाँ पे पचफोरन, यहाँ तेजपत्ता, लाल मिर्चा, हल्दी और नमक और ये तेल। हम पैन चढ़ा दिए, पैन हमारा गर्म हो चुका है। इस सभी मसाले को धनिया, जीरा, लाल मिर्ची, गोल मिर्ची और ये गरम मसाला सभी जो खड़ा है उसको हम एक साथ डाल देंगे। डालने के बाद इसको हल्का सा खुशबू आने तक इसको रोस्ट करेंगे। इसमें से खुशबू आने लगा, ये हो चुका है। इसको हम बंद कर लेते हैं गैस को, इसको ठंडा होने देते हैं। जब तक हमारा मसाला ठंडा हो रहा है तब तक हम इस अदौड़ी को इसमें डाल के फ्राई कर लेते हैं। 2 चम्मच हम तेल डाल दिए हैं और तेल को गर्म होने देते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें उड़द की बड़ी जो है उसको हम डाल देंगे। सभी को डाल दिए और इसको हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक बढ़िया से इसको ये देखिए भूनना। इस तरह ही हमारा अदौड़ी को भूनना है। ये हो चुका है। इधर हम गर्म पानी एक बर्तन में चढ़ा दिए थे और इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद ये जो हमारा अदौड़ी है ये हम इसमें डाल देंगे। इस तरह करके इसको हम डाल देंगे, जिससे कि हमारा अदौड़ी जो है पूरा सॉफ्ट हो जाए। हम उसी कढ़ाई में चलते हैं बैगन को मसाला तैयार करने। 2 चम्मच हम तेल ऐड कर दिए। अब हम बैगन की सब्जी को तैयार कर लेते हैं। अब हम इसमें 1/4 पचफोरन डाल देंगे, थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे ना, बहुत कम भी नहीं और बहुत ज़्यादा भी नहीं। ये बिना प्याज लहसुन की सब्जी है, इसलिए इसमें हींग थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करते हैं। ये देखिए, 2 तेजपत्ता भी ऐड कर दिए हम इसमें। और इसको थोड़ा हल्का होने देते हैं, फिर हम इसमें बैगन ऐड करेंगे। तो देखिए मसाला हमारा हल्का हल्का चटकने लगा, इसका मतलब है कि मसाला हमारा हो चुका है, खुशबू भी आने लगा। अब इसमें हम बैगन ऐड करेंगे। बैगन डाल दिए। अब हम इसमें 1 चम्मच नमक डाल देंगे। अभी इसमें हम हल्दी ऐड नहीं करेंगे। 1 चम्मच नमक डाल दिए और इसको हम 2 मिनट के लिए ढक लेते हैं। तब तक हम चलते हैं, मसाला हमारा ठंडा हो चुका है, इसको हम पीस लेते हैं। देखिए सब रोस्टेड मसाला जो था ये हम इसमें मिक्सर में डाल दिए हैं और ये अदरक पीसेस करके इसमें डाल देंगे। और यहाँ जो 1 कटोरी टमाटर रखे हुए थे उसमें हम आधा टमाटर इसमें ऐड करेंगे। ऐड करके अब इसको हम पीस लेते हैं। देखिए मसाला हमारा पीस चुका है। अब हम बैगन चेक कर लेते हैं। देखिए बैगन हमारा हल्का हल्का गलने लगा। अब हम इसमें मसाला ऐड कर देंगे। ये जो मसाला पिसे हुए थे वो सारा हम इसमें ऐड कर देंगे। तो डाल दिए, इसमें टमाटर ऐड कर दिए। ये देखिए भुंजा हुआ मसाला जो है वो ज़्यादा देर भुनने की जरूरत नहीं होता है। बैगन में ना पहले आप टमाटर ऐड करें और ना पहले हल्दी, क्योंकि अच्छा बैगन कितना भी रहे वो बैगन जो है सब्जी वो आपको अच्छे से गलेगा नहीं, इसलिए हम टमाटर और हल्दी वो गलने के बाद ही ऐड करते हैं। अब हम इसमें 1 चम्मच हल्दी ऐड कर देंगे और 1 चम्मच लाल मिर्ची ऐड करेंगे। सारा मसाला तो हम ऐड कर ही चुके हैं। ये गर्म पानी में जो हम अदौड़ी रखे हुए थे इसको हम पानी से निकाल के इसी पानी का हम सब्जी में इस्तेमाल करेंगे। अब इस अदौड़ी को हम सारे को सब्जी में डाल देते हैं। अब हम इसको इस तरह करके हल्का हल्का चलाएं, इसको जोर से इसको तोड़ेंगे हल्का सा। ये पानी में सॉफ्ट हो चुका है, ये हल्का सा पुश कीजिएगा तो ये टूट जाएगा और ये अच्छे से गल भी जाएगा। और इस जगह पे हम थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे। कस्तूरी मेथी से बैगन अदौड़ी का स्वाद जो है बहुत अच्छा आता है। अब इसको हम 2 से 3 मिनट के लिए ढक देंगे और इसको चेक कर लेंगे जो कैसा गल चुका है। देखिए कितना अच्छे से पूरा भून चुका है। और इसमें हम पानी ऐड कर देंगे।
ये देखिए 2 कटोरी पानी हम ऐड कर देते हैं। पानी हम वही ऐड कर रहे हैं जो हम अदौड़ी वाले में डाले थे। बस 2 चम्मच हो गया, 2 कटोरी। अब इसको हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए एकदम सब्जी बनके तैयार हो चुका है। बैगन अदौड़ी के बिना मिथिला में कोई भी खाना जो है ये पूर्ण नहीं होता है। बैगन अदौड़ी हमारे यहाँ जरूर से जरूर बनाया जाता है। इस तरह आप एक बार खाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। चलिए इस गैस को हम बंद कर लेते हैं। धनिया पत्ते की चटनी बनाने के लिए थोड़ा सा हम धनिया पत्ता ले लिए हैं, थोड़ा सा पुदीना, थोड़ा सा अदरक, एक हरी मिर्च, आप स्वाद के अनुसार ले लीजिएगा। ज़्यादा खाते हो तो 2 डालिएगा। अब हम इसमें जार में इसको डाल देंगे, धनिया पत्ता, पुदीना और ये हरी मिर्च और अदरक। 1/4 इसमें नमक डाल देंगे और ये इमली का पल्प डाल देंगे। अब इसको हम पीस लेते हैं। चटनी हमारा रेडी हो चुका है। अब हम चलते हैं चावल बनाने के लिए। ये इस ग्लास से 2 ग्लास चावल ले लिए हैं, इसको धो के रख लिए हैं। अब चलिए हम चावल बनाने चलते हैं। चावल को हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसी ग्लास से 2 ग्लास चावल लिए थे, इस ग्लास से हम 3 ग्लास पानी डालेंगे। 2, ये 3। अब इसको हम सेट कर लेते हैं। 3, इसे हम सेट कर लेते हैं और एक सीटी आने तक इसको होने देते हैं। चलते हैं अब हम तरुआ की तैयारी करने। तरुआ बनाने के लिए हम लोग मिथिलांचल में इसको तरुआ बोलते हैं और इधर जो है इसको बचका बोलते हैं। ये हम देखिए 4 से 5 घंटा के लिए इसको भिगो के छोड़ दिए थे। अरवा चावल है, अरवा चावल ज्यादा देर भिगाने की जरूरत नहीं होता, वो जल्दी ही फूल जाता है। अब इसको हम जार में डाल लेते हैं। 2 हरी मिर्च डाल दिए। अब इसमें हम थोड़ा सा 1/4 नमक डालेंगे, इसको बाद में ऐड करेंगे। और 1/4 हल्दी, और हल्दी और नमक हम इसको बाद में ऐड करेंगे और इसको हम पीस लेते हैं। देखिए इसको हम इस तरह पीस लिए हैं। देखिए अब हम इसमें थोड़ा सा तो नमक हल्दी ऐड किए थे, अब हम थोड़ा सा और 1/4 किए थे और उतना ही 1/4 और इसमें हम ऐड कर देंगे।
और इतना नमक, नमक अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। ये डाल दिए और इसको हम मिला लेंगे। तो देखिए सबको हम मिला लिए हैं। और ये तरुआ बनाने के लिए यहाँ पे हम 2 बैंगन का स्लाइस लिए हैं, थोड़ा सा गोभी लिए हैं, पुदीना का पत्ता और ये तिलकोर का पत्ता, जो मिथिला में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। तिलकोर के पत्ता के बिना हम लोग के यहाँ कुछ भी नहीं होता। सब खाना जब तक ये पड़े ना तब तक खाना पूर्ण नहीं होता है। और ये यहाँ पे अजवाइन का पत्ता है, ये हमारे घर का है, हम अपने गमले में इसको लगाए हुए हैं। ये अजवाइन का पत्ता जो पाचन शक्ति में बहुत ही अच्छा करता है ये। तो चलिए हम तरुआ को तलने चलते हैं।
देखिए कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। इसमें हम एक बड़े कटोरी तेल ले लिए हैं, क्योंकि ये तरुआ है, इसमें तो पूरा अच्छे से तेल डिप होना चाहिए। अब हम गर्म हो चुका है ये, अब हम चलते हैं बारी बारी से सभी को तल लें। सबसे पहले हम गोभी को तल लेते हैं। गोभी को इस तरह डिप करके इस तरह हम डालेंगे। तरुआ को हम अच्छे से तेज फ्लेम पे इसको देखिए होने देंगे। अब इसको हम इस तरह टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे, जिससे कि एक्स्ट्रा तेल जो है ये हमारा निकल जाए। अब हम इसमें बैंगन को डाल देंगे। आप इस तरुआ में आलू, कद्दू, जो भी आपको अच्छा लगता हो वो सब सब्जी को आप, भिंडी, कुछ भी आप, परवल, सभी को आप फ्राई कर सकते हैं। बैंगन हमारा हो चुका है, अब इसको हम निकाल लेंगे इस तरह निकाल के। अब इसको हम पत्ता को इस तरह डिप करेंगे और इस तरह करके इसमें तेल में डाल देंगे। इसी तरह हम ये अजवाइन का पत्ता, जिसे हम लोग तरफ में पत्थरचूर का पत्ता भी बोलते हैं, ये देखिए इस तरह डाल देंगे। और ये पुदीना को भी हम इसी तरह डिप करके सभी को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इस तरह करके। इसी तरह इसमें हरी मिर्च भी डाल के तल देंगे। तो देखिए सारा तरुआ हमारा तैयार हो चुका है। तो चलिए हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं।
हमने इसकी प्लेटिंग कर ली है। अगर आपको ये डिश पसंद आए, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।